हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने कक्षा दो की हिंदी पुस्तक Rimjhim 2 का पार्ट नंबर तीन, जो एक कविता था, उसकी व्याख्या देखी थी। आज के वीडियो में हम लोग इसी पार्ट का वर्कशीट यानी extra question answer सॉल्व करने जा रहे हैं, जो आपके NCERT बुक में दिए गए प्रश्नों से अलग है। तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। अगर आपने पिछले किसी वीडियो को मिस किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध मिलेगा, जिसे क्लिक करके आप पिछले किसी वीडियो को देख सकते हैं कक्षा दो से संबंधित। साथ ही साथ मेरे चैनल पे आपको कक्षा एक से दस तक का हिंदी विषय के सभी पाठ के वीडियो उपलब्ध मिलेंगे। तो आइए इस पाठ के extra question answer देखते हैं। पाठ का नाम है MYAU MYAU. तो इसमें पहला प्रश्न जो दिया गया है वो है, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो नीचे जो प्रश्न है उसका उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, रात में बिलख कर कौन रोई? उत्तर होगा, रात में बिलख कर लड़की रोई। दूसरा प्रश्न है, लड़की को चूटी किसने काटी? उत्तर होगा, लड़की को चूटी चूहिया ने काटी। दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, लड़की किसे देखकर डर से कांपने लगी? उत्तर होगा, लड़की चूहिया को देखकर, यहाँ पर होगा देखकर डर से, डर से कांपने लगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, लड़की को क्या बहाना सूझा? तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे? लड़की को यह बहाना सूझा कि चूहिया को भी डराया जाए। अब अगला प्रश्न यहाँ पूछा जा रहा है, कविता की पंक्तियाँ पूरी करें। तो कविता की पंक्तियाँ आपको याद होगा, चलिए इसको पूरा करते हैं। रोती क्यों ना मुझे नाक पर, मुझे नाक की एक नोक पर, काट गई थी चूहिया चूटी, चूहिया काट गई चूटी भर। फिर अगला यहाँ पर एक और पैराग्राफ आपको दिया गया है कविता से। सचमुच बहुत डरी चूहिया से, चूहिया से सच बहुत डरी मैं, खड़ी देखकर चूहिया को मैं लगी कांपने घड़ी घड़ी मैं। अब अगला प्रश्न यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, सही विकल्प पर सही का निशान लगाएं, यानी कि आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिया गया है जिसमें कि चार उत्तर दिए गए हैं, उसमें से कोई एक ही उत्तर सही होगा उन चार विकल्प में से। तो प्रश्न क्या है, रात को कौन सोई हुई थी? यहाँ पर विकल्प है चूहिया, लड़की, बिल्ली और लड़का। तो उत्तर होगा लड़की सोई हुई थी। दूसरा प्रश्न है, लड़की को चूहिया ने चूटी कहाँ काटी थी? तो यहाँ विकल्प दिया गया है कान पर, नाक पर, हाथ पर, पैर पर। उत्तर होगा कान पर। अगला यहाँ पर प्रश्न है बच्चों, लड़की किससे डर गई? तो यहाँ पर आपको चार विकल्प दिया गया है, चूहिया से, कुत्ता से, बिल्ली से, चिड़िया से। उत्तर होगा चूहिया से। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, लड़की को चूहिया को क्या करने का बहाना सूझा? यहाँ पर विकल्प है मारने का, पकड़ने का, डराने का, भगाने का। उत्तर होगा भगाने का, उसको बहाना सूझा। अब अगला यहाँ पर प्रश्न का कैटेगरी है, इन शब्दों से वाक्य बनाए। कुछ शब्द दिए गए हैं, उससे आपको वाक्य बनाने हैं। पहला शब्द है एकाएक, तो आप इससे वाक्य बना सकते हैं, मेरे सामने एकाएक चूहिया आ गई। दूसरा है शब्द बिलख कर, मैं रात में बिलख कर रोने लगी, ये आप बना सकते हैं। तीसरा है यहाँ पर शब्द चूंटी, चूंटी से वाक्य बनेगा, चूहिया ने मेरी नाक पर चूंटी काटी। अगला है कांपना, मैं चूहिया को देखकर कांपने लगी। अब अगला प्रश्न का कैटेगरी यहाँ पर है, आपसे पूछा गया है बताओ किसने क्या किया। तो बिलख कर कौन रोया? उत्तर होगा लड़की। लड़की को किसने काटा? उत्तर होगा चूहिया ने। कौन डर गई? उत्तर होगा लड़की। किससे डर गई? उत्तर होगा चूहिया से। अगला यहाँ पर प्रश्न का कैटेगरी है, शब्द को उलटकर वाक्य लिखें। तो जो शब्द है उसे आपको सरल शब्द में बदलकर और फिर से वाक्य बनाना है। तो यहाँ पर एक वाक्य है जिनके शब्दों को आपको पलटकर फिर से सरल शब्द बनाना है। क्या है ये वाक्य? कैसे भला डराऊं उसको, इसको सरल वाक्य में लिखा गया है, उसको कैसे भला डराऊं, तो ऐसे ही आपको बनाना है। तो यहाँ पहला वाक्य है मैं पढ़ रही थी एक किताब, तो सरल शब्द में इसे हम लिख सकते हैं वाक्यों को हेर फेर करके, मैं एक किताब पढ़ रही थी। अगला यहाँ पर प्रश्न एक शब्द वाक्य है, मुझे अचानक याद आया एक दिन। तो आप सरल शब्द में इसे कैसे करेंगे, वाक्यों को पलटकर, सॉरी शब्दों को पलटकर आप फिर से सरल शब्द बनाएंगे, एक दिन मुझे अचानक याद आया। फिर यहाँ पर एक आपको वाक्य दिया गया है, मोहन आया था मेरे पास, तो इसको हम सरल शब्द में बदल देंगे, मेरे पास मोहन आया था। फिर है मैं गया था सुबह सैर पर, इसे हम सरल शब्द में बदलेंगे, मैं सुबह सैर पर गया था। अब प्रश्न का अगला जो कैटेगरी है उसमें पूछा जा रहा है किसने कैसे बोला बताइए। तो आ, आ, किसके कैसे बोल, किसके कैसे बोल माने यहाँ पर जो भी दिए गए हैं नाम जानवरों के, उसके बोल यानी कि उसकी बोली कैसी होती है ये आपको बताना है बच्चों। तो कौवा, कौवा का बोल कैसा होता है? काँव काँव। मुर्गा कैसे बोलता है? कुकड़ू कूँ। कबूतर कैसे बोलता है? गुटर गूँ। बिल्ली कैसे बोलती है? MYAU MYAU. अब अगला यहाँ पर प्रश्न का कैटेगरी है बच्चों, नीचे दिए गए शब्दों के अंतिम अक्षर से शुरू होने वाले शब्द लिखकर अंतराक्षरी पूरी कीजिए। तो आप घर में भी अंतराक्षरी खेलते होंगे, ठीक उसी तरह से हमें इसे कंप्लीट करना है। तो आइए इन शब्दों से अंतराक्षरी हम लोग खेलते हैं। तो पहला जो यहाँ पर शब्द है वो है चूहिया। चूहिया के अंत में है या, या से अगला शब्द बन गया याद, याद के अंत में है the, the से बन गया दावात, दावात के अंत में त है तो उससे बन गया तरबूज, तरबूज के अंत में है ज, ज से बन गया जहाज, जहाज के अंत में है ज, उससे शब्द बना जामुन, जामुन के अंत में है न, न से बन गया नल, नल के अंत में है ल, ल से बना लक, लड़की, लड़की के अंत में है की, की से बन गया कीमत, त से बन गया तराजू और अंत में है जू, तो जू से बन गया जून। यहाँ पर अंत में है ना, ना से बन गया नथ, नथ में है अंत में थ, थ से बन गया थर्मस, थर्मस के अंत में है स, स से बन गया सपेरा, सपेरा के अंत में है रा, रा से हो गया रात और रात के अंत में है त, त से बन गया तितली, तितली के अंत में है ली, ली से हो गया लीची, लीची के अंत में है ची, ची से बन गया चीनी, चीनी के अंत में है ना, ना उससे हो गया नदी और दी, नदी के अंत में है दी, दी से हो गया दीवार और दीवार के अंत में है र, र से बन गया रास्ता। तो इस तरह से ये अंतराक्षरी समाप्त हुआ और इस पाठ का वर्कशीट भी समाप्त हुआ। बच्चों, आपको अगर इस वीडियो से लाभ मिला हो तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अगले चैप्टर के वर्कशीट के साथ। धन्यवाद।